Hello friends, welcome back to my channel दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तो अगर आप जब भी Android फोन में फोटोस, वीडियोस और फाइल्स को जो है पेंडराइफ से कॉपी करकर पेस्ट करते हैं अपने Android फोन में आपके पास ये एरर आ रहा है तो आप इसको एजली रिमूफ कर सकते हैं दोस्तो ये एरर जो है अगर आपके पास पेंडराइफ में वारस है आप अपने फोन को कनेट करकर फाइल को कॉपी पेस्ट कर रहे हैं तो आपके पास ये फोन में एरर आ सकता है तो आप पहले आपके pen drive को एक बार format कीजिए format करकर आप फिर से file को copy करकर paste कीजिए आपके android phone में उसके बाद आपके पास यहाँ पर एक और solution है इसका आपको आपके phone को reset करना है तो आपको android phone की setting में जाना है आपको phone की setting में आने बाद यहाँ पर about phone के ओपर click करना है उसके बाद आप जो ही यहाँ पर scroll कीजिए उसके बाद आपको यहाँ पर factory reset के ओपर click करना है फिर आप यहाँ पर देख सकते हैं erase all data तो आप इस पर click करकर आप अपने phone को factory reset कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर phone को reset करने से पहले आप अपने phone में जो important data है आप उसका backup ले लिजे क्योंकि यहाँ पर phone को reset करने बाद आपका all data जो है delete हो जाएगा उसके बाद आपके पास यह problem नहीं होगी तो इस तरीके से आप easily इसकी problem solve कर सकते हैं उमीद है आपको वीडियो पसंद आ तो like कर देना और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए चैनल को subscribe कीजिए